हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, यूपी बोर्ड के द्वारा 2024 के लिए गणित का पेपर वायरल जो किया गया है, इसका यहाँ पे हम लोग संपूर्ण हल देख रहे हैं। फ्रेंड्स, ये यूपी बोर्ड के द्वारा जो जारी किया गया है गणित का पेपर, इसका ये पार्ट थ्री है, ठीक है। अभी तक आप लोगों ने पार्ट वन और पार्ट टू नहीं देखा है तो जाकर उसे प्लेलिस्ट से ज़रूर देख ले। यहाँ पे आप सभी को गणित का जो पेपर, इसका दीर्घ उत्तरी प्रश्नों को देखने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो को एक सेकंड के लिए भी स्किप मत कीजिए और जितने भी प्रश्न करा रहे हैं इन सभी प्रश्नों को आप ज़रूर हल कर लीजिए। आप सभी को 27 फरवरी के बोर्ड के एग्जाम में इससे जो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न कराएंगे आप सभी को देखने के लिए ज़रूर मिलेगा। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, ये सभी प्रश्न आप सभी को करा चुके हैं, ठीक है। और यहाँ पे अब हम तीसरे नंबर से प्रश्न देखना स्टार्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो को एक सेकंड के लिए भी स्किप मत कीजिएगा, सभी जितने भी आपको पार्ट करा रहे हैं सभी पार्टों को एक बार ज़रूर हल कर लीजिए। यहाँ पे हम दीर्घ उत्तरीय प्रश्न को देखते हैं, ठीक है। देखिए तीसरा नंबर का जो सवाल है, इस सवाल को पहले हम हल करते हैं। देखिए इस सवाल को एकदम इंपॉर्टेंट कर लीजिए, इस सवाल को आप एक दो बार जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है कि दो अंकों की एक संख्या एवं उसके अंकों को उलटने पर बनी संख्या का योग छाछठ है। यदि संख्या के अंकों का अंतर दो हो तो संख्या ज्ञात कीजिए, ऐसी संख्याएं कितनी है। देखिए फ्रेंड्स, इस सवाल को आप लगाएंगे कैसे। जब भी इस प्रकार से संख्या वाला सवाल पूछे तो यहाँ पे मान लीजिएगा कि माना, ठीक है, जैसे बता रहे इस सवाल को जरूर आप तैयार कर लीजिए। माना जब संख्या की बात करते हैं तो यहाँ पे क्या मानते हैं, दहाई का अंक मानते हैं, दहाई का अंक यक्स मान लीजिए, और इकाई के अंक को क्या मानेंगे आप, इकाई का अंक मानेंगे आप y, ठीक है, अंक बराबर y। अब देखिए जब ये आपका दहाई का अंक हो गया, इकाई का अंक हो गया, तो संख्या आपका क्या होगा, संख्या जो होगा दहाई का दस गुना होता है, इकाई के अंक को जोड़ दिया जाता है, तो इस प्रकार से आपकी संख्या जो बन के तैयार होता है दस एक्स प्लस वाई होता है, ये संख्या होता है, ठीक है। इस प्रकार से आपको मानना रहता है। फिर इसके बाद देखिए इस सवाल को ध्यान से पढ़ के देखिएगा कि दो अंकों की एक संख्या, ये संख्या है, एवं उसके अंकों को उलटने पर, यानी यहाँ पे देखो उलटने पर है तो लिखेंगे नई संख्या, यहाँ पे लिखिएगा संख्या के अंकों अंकों को उलटने पर उलटने पर नई संख्या क्या बनेगा। तो देखिए आप ध्यान से बस देखते रहिए, नई संख्या जो बन जाएगा तो यहाँ पे लिखा है दस एक्स प्लस वाई, तो दस तो अपने स्थान पर रहेगा, बस यक्स को वाई के स्थान पर वाई के यक्स के स्थान पर अंक को बस पलट दिया जाता है, यानी कि दस वाई प्लस एक्स हो जाएगा, मतलब नई संख्या ये बन के आपका तैयार हो जाएगा। इतना काम करने के बाद लिखिएगा यहाँ प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार, ठीक है। जब भी इस प्रकार के सवाल रहेगा तो आपको प्रश्नानुसार जरूर लिखना है। इसके बाद देखिए आपको क्या करना है, सवाल को पढ़े, दो अंकों की एक संख्या, ठीक है, एवं उसके अंकों को उलटने पर बनी जो नई संख्या है का योग दिया है छाछठ। इसका मतलब जो संख्या ये है और जो उलटने पर जो नई संख्या बना, इन दोनों का योग कितना है, छाछठ के बराबर है। यहाँ पे क्या करेंगे कि दोनों संख्या यानी इसको और इसको जोड़ देंगे तो दस एक्स प्लस वाई प्लस दस वाई प्लस एक्स बराबर कितना है, छाछठ के बराबर, तो छाछठ कर लेंगे। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा दस यक्स और यहाँ पे यक्स, कुल मिला के दस यक्स यक्स जोड़ेंगे तो ग्यारह यक्स हो जाएगा, प्लस यहाँ से दस वाई और वाई जोड़ेंगे तो ग्यारह वाई हो जाएगा, ये बराबर छाछठ के बराबर होगा। इन दोनों में देखिए आप ग्यारह कॉमन, तो ग्यारह पहले कॉमन लीजिए तो यक्स प्लस कितना हो जाएगा वाई और बराबर छाछठ, तो यक्स प्लस वाई ये गुणा में हो गया, कॉमन लेने का मतलब पक्षांतर करेंगे इसको तो छाछठ ये बटा में आ जाएगा। देखिए यहाँ पे यक्स प्लस वाई बराबर क्या होगा, ग्यारह के ग्यारह छः के छाछठ छः बार में कटेगा, और इसे आप क्या मानेंगे, समीकरण नंबर एक मान लीजिएगा, ठीक है। इतना समीकरण आप मान लिए। अब समीकरण मानने के बाद अगला स्टेप पे चलिए, देखिए अगला वाक्य क्या कह रहा है आपका। अब देखिए यहाँ तक एक समीकरण बन गया आपका। यदि संख्या के अंकों का अंतर दो है, ठीक है, तो लिखिएगा पुनः प्रश्नानुसार। आप क्या लिखेंगे, पुनः प्रश्नानुसार, पुनः प्रश्नानुसार, ठीक इस तरह लिखेंगे। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए क्या कर रहा है सवाल में, यदि संख्या के अंकों का अंतर, अंक का मतलब दहाई का अंक और इकाई के अंक का अंतर मतलब होता है घटाना, यक्स में से वाई घटाएंगे तो किसके बराबर होगा, दो के बराबर। तो चलिए इस समीकरण को भी लिख देते हैं, तो यक्स माइनस वाई बराबर कितना हो जाएगा, दो। ये समीकरण नंबर आपका दो बन जाएगा। देख लीजिए यहाँ पे दो दिया है ना, तो दो होगा। अब दोनों समीकरणों को आप हल कर लीजिएगा, तो दोनों समीकरणों को एक जगह लिख लीजिए। देखिए कैसे हल करेंगे, यहाँ पे लिखिएगा यक्स प्लस वाई बराबर छः, समीकरण नंबर ये एक था आपका, और यक्स माइनस वाई बराबर क्या है, दो, ये समीकरण नंबर आपका दो है। बस इसी समीकरणों का आप हल करना है। तो दो चर वाले रैखिक समीकरणों को विलोपन विधि से आपको हल करके बताते हैं। तो देखिए कैसे हल होगा, यहाँ पे लिखेंगे, देखिए प्लस वाई है माइनस वाई, तो यहाँ से एक सौ एक अक्षर आपको हटाना पड़ता है। तो यहाँ पे लिखेंगे जोड़ने पर, क्या लिखेंगे, जोड़ने पर। अब जैसे ही जोड़ने पे आप लिखेंगे तो चलिए यहाँ पे देखिए यक्स यक्स जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, दो यक्स हो जाएगा। यहाँ प्लस वाई है माइनस वाई, तो प्लस माइनस होने का मतलब ये दोनों घटेगा, तो वाई में से वाई घटेगा तो जीरो बचे कट जाएगा। ये कितना छः दो आठ हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे यक्स बराबर कितना हो जाएगा आठ, दो गुणा में पक्षांतर करिए बटा के दो, दो एक दो, दो चौको आठ, यानी कुल मिला के यक्स का मान आया आपका चार। तो यहाँ यक्स बराबर कितना हो जाएगा आपका चार होगा, तो यक्स का मान आया आपका चार, ठीक है। अब y को, y का मान भी ज्ञात करना है, तो y का मान ज्ञात करने के लिए समीकरण एक में यक्स बराबर चार रख के हल कीजिए। यहाँ पे लिखिएगा देखिए क्या लिखना है, लिखेंगे समीकरण एक में यक्स बराबर चार रखने पर, रखने पर। चलिए आप समीकरण नंबर एक लिख लीजिए। तो समीकरण नंबर एक है यक्स प्लस वाई बराबर कितना है, छः है। ये समीकरण नंबर आपका एक था। यक्स की जगह पे आप चार रखिएगा, प्लस वाई बराबर कितना हो जाएगा, छः। तो वाई बराबर कितना हो जाएगा, छः, चार को पच्छा तो माइनस चार हो जाएगा। तो यहाँ पे वाई बराबर कितना हो जाएगा आपका, तो वाई बराबर छः में चार घटा दीजिएगा दो होगा, यानी यहाँ पे आपको वाई का मान आ गया दो। ठीक है, अब देखिए आप संख्या क्या माने, देखिए संख्या ये माने हैं तो यहाँ पे संख्या लिखिएगा। चलिए यहाँ पे लिख के आपको बता देते हैं। ठीक है, यहाँ पे लिख लेते हैं, यहाँ पे लिखिएगा संख्या। ठीक है, यही उत्तर होगा। संख्या जो आपका क्या था, दस एक्स प्लस वाई था। अब यहाँ पे मान रख लीजिए। ठीक है, दस गुणे एक्स की जगह आप कितना रखेंगे, चार है तो चार रखिए, प्लस वाई की जगह कितना आया है, दो आया तो दो रख लीजिए। देखिए दस चौका चालीस और प्लस दो, कुल मिला के चालीस और दो कितना हो जाएगा, बयालीस। तो ये आपका संख्या आया और यही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए यदि सवाल में पूछता है कि नई संख्या आपका क्या बनेगा, यानी संख्या, संख्या के अंकों को उलटने पर जो नई संख्या बनेगा, तो नई संख्या आपका कितना है, तो यहाँ पे लिख सकते हैं। नई संख्या भी आप लोगों को निकाल के बता देते हैं। तो यहाँ पे नई संख्या जो होगा, नई संख्या कितना था, दस वाई प्लस एक्स था। अब यहाँ पे मान रख के हल कर लीजिए, देखिए कैसे हल होगा। दस गुणे वाई की जगह कितना रखना है, दो रखना है, और प्लस यक्स के मान चार है तो चार रख लीजिए। तो ये हो जाएगा दस दुना के बीस और चार चौबीस, यानी इसका मतलब कि नई संख्या आपका चौबीस रहेगा और आपकी जो पुरानी संख्या रहेगा बयालीस रहेगा। तो इस सवाल को आप जरूर तैयार कर लीजिए फ्रेंड्स, एक बार पूरे सवाल को देख के आप उतार लीजिए। इस सवाल को आप हंड्रेड परसेंटेज कह सकते हैं कि ये 27 फरवरी के बोर्ड के एग्जाम में जरूर आएगा। ठीक है, तो ये तो था सवाल आपका तीसरा नंबर। देखिए आपको अथवा में इस तरह लिखा रहेगा, ये भी छः नंबर, ये प्रश्न आ रहा ठीक नहीं तो ये प्रश्न कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको इस प्रश्न का भी आंसर आपको यहाँ पे बता देते हैं, हल करवा देते हैं, जिससे आप बोर्ड के एग्जाम में दोनों में से कोई एक प्रश्न आए तो जरूर कर लें। देखिए इस प्रकार के प्रश्न को आप कैसे लगाएंगे, तो जैसे जैसे बताएं उसी तरह आपको करना है। पहले सवाल को पढ़िए। यहाँ लिखा है कि पाँच वर्ष पूर्व, देखिए पूर्व नूरी की आयु सोनू की आयु की तीन गुनी थी। दस वर्ष पश्चात नूरी की आयु सोनू की आयु की दो गुनी हो जाएगी। नूरी और सोनू की आयु ज्ञात कीजिए। इस, इस सवाल को देखिए कैसे लगाएंगे, यही मानेंगे माना दोनों की आयु मान लीजिए वर्तमान आयु। देखिए यहाँ पे मान लीजिए क्या है नाम, नूरी दिया है एक नाम और एक नाम क्या दिया है, सोनू दिया है। यहाँ मान लेंगे माना नूरी की वर्तमान आयु, नूरी की वर्तमान आयु, वर्तमान आयु क्या मानेंगे, यक्स वर्ष मान लीजिए, क्या मानेंगे यक्स वर्ष। और सोनू की वर्तमान आयु, वर्तमान आयु वाई वर्ष मान लेंगे, ठीक है। अब जैसे प्रश्न कह रहा है तो देखिए अब यहाँ पे वर्तमान आयु नूरी की वर्तमान आयु मान लिए, सोनू की वर्तमान आयु मान लिए, यहाँ पे लेकिन दिया है पाँच वर्ष पूर्व, पूर्व मतलब होता है पहले, यानी कि इनका पहले वर्तमान आयु क्या होगा। जैसे आपको समझा देते हैं कि मान लीजिए इस समय आपका वर्तमान आयु बीस वर्ष है, यदि आपसे कोई पाँच वर्ष पहले पूछे तो आप पाँच वर्ष पहले कितना वर्ष के रहे होंगे, पंद्रह वर्ष के रहे होंगे। इसका मतलब जब पहले कहता है या पूर्व कहता है तो घटाया जाता है। यहाँ पे लिखिएगा कि पाँच वर्ष पूर्व, दोनों को निकालना पड़ेगा, पाँच वर्ष पूर्व नूरी की वर्तमान आयु, नूरी की वर्तमान आयु आयु पाँच वर्ष पूर्व नूरी की आयु बस लिखिए ना, नूरी की आयु पाँच वर्ष पूर्व नूरी की आयु क्या हो जाएगा, तो वर्तमान में यक्स है तो पाँच वर्ष पहले क्या रहा होगा, तो घटा देंगे तो यक्स माइनस पाँच हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह पाँच वर्ष पूर्व, पाँच वर्ष पूर्व, ठीक है, डॉट डॉट, यहाँ नूरी की जगह पर अब सोनू, यानी सोनू को भी ज्ञात करना पड़ेगा पाँच वर्ष पूर्व आयु क्या हो जाएगा, तो देखिए वाई है वर्तमान में से, इसमें से पाँच घटेगा आपका तो पाँच वर्ष हो जाएगा। तो ये पाँच वर्ष पूर्व था। अब देखिए आगे जब सवाल पढ़ेंगे तो यहाँ पे देखिए कि दस वर्ष पश्चात नूरी की आयु सोनू की आयु की दो गुनी, यहाँ शब्द पकड़िएगा पश्चात दिया है तो पश्चात मतलब होता है बाद। जैसे वर्तमान में आपका आयु बीस वर्ष है, आपसे पूछ दें कि दस वर्ष बाद आपका आयु क्या होगा, तो आप क्या करेंगे कि बीस में दस जोड़ेंगे तो तीस हो जाएगा, ठीक है। ये तो एग्जाम्पल आपको समझा रहे हैं कि आपको समझ में आए ये सवाल। वर्तमान में बीस है तो दस वर्ष बाद आपकी उम्र कितना होगा, तो आप बताएंगे तीस वर्ष। तो इसका मतलब जब पश्चात कहेगा तो आपको जोड़ना रहेगा, तो आप यहीं पर निकाल लीजिए, यहाँ पर दिया है दस, ठीक है, यहाँ पे लिखेंगे दस वर्ष पश्चात, पश्चात जो शब्द रहेगा इसी शब्द का प्रयोग कीजिएगा यहाँ पे ना, बाद मत लिखिए, पश्चात लिखिएगा। दस वर्ष पश्चात नूरी की आयु कितना हो जाएगा, तो देखिए यक्स है वर्तमान में, अब दस जोड़ देंगे तो दस वर्ष बाद निकल जाएगा, ठीक है। फिर इसके बाद दस वर्ष पश्चात सोनू की आयु, सोनू की आयु कितना हो जाएगा, देखिए सोनू की आयु वर्तमान आयु आई है तो प्लस दस कर लेंगे, यहाँ पे वर्ष लिख लीजिएगा। अब लिखिएगा प्रश्नानुसार, ठीक है। इतना काम करने के बाद लिखना है आपको प्रश्नानुसार। अब प्रश्नानुसार लिखने के बाद देखिए जैसे सवाल करा उसके अकॉर्डिंग लगाना है आपको। पाँच वर्ष पूर्व नूरी की आयु सोनू की आयु की कितनी गुनी हो रही है, तीन गुना। यहाँ नूरी की आयु कितना है पाँच वर्ष पहले, नूरी की आयु यक्स माइनस पाँच बराबर सोनू की आयु पाँच वर्ष पूर्व क्या है तो वाई माइनस पाँच है। देखिए यहाँ पे जो सोनू की आयु है ठीक है, मतलब नूरी की जो आयु है सोनू की आयु कितनी गुनी, तीन गुना, तो इसमें किसमें गुणा करेंगे, सोनू की आयु में, जिसमें कहता है उसी में गुणा कर लेते हैं। तीन गुना का है तो तीन का गुणा कर लेंगे। अब इस समीकरण को पहले हल कीजिए। देखिए यक्स माइनस पाँच, यहाँ तीन का वाई में करेंगे तीन वाई, और तीन का पाँच में करेंगे तीन पाँच पंद्रह हो जाएगा। अक्षर को एक साइड कर लीजिए, यहाँ पर यक्स तीन वाई इधर आएगा तो माइनस तीन वाई हो जाएगा। यहाँ माइनस पंद्रह है, माइनस पाँच को पक्षांतर करेंगे तो इधर प्लस पाँच हो जाएगा, ठीक है। यक्स माइनस तीन वाई बराबर दस में से घटाएंगे तो माइन पंद्रह में से पाँच घटाएंगे तो माइनस दस वर्ष हो जाएगा। ये आपका समीकरण नंबर एक हो जाएगा, ठीक है। अब लिखिएगा पुनः प्रश्नानुसार, पुनः प्रश्नानुसार। जब यहाँ पुनः प्रश्नानुसार लिखेंगे तो अब देखिए आपको क्या करना है, सवाल को पढ़िए। यहाँ तक एक समीकरण बन गया। अब दूसरा देखिए, दस वर्ष पश्चात जो नूरी की आयु है सोनू की आयु की कितनी गुनी है, दो गुना। तो यहाँ पर नूरी की आयु लिखिए, तो देखिए नूरी की आयु क्या हो जाएगा आपका, चलिए यहाँ पे लिख देते हैं कितना है, यक्स माइनस पाँच बराबर सोनू कितना है। देखिए पश्चात का है ना, यहाँ पर सवाल में देख लीजिए, पश्चात मतलब बाद वाला लेंगे, तो दस वर्ष पश्चात कितना है, तो यहाँ पे कितना लिखेंगे, यहाँ पे लिख लीजिएगा यक्स प्लस दस बराबर वाई प्लस दस लीजिएगा, ठीक है। तो नूरी की आयु दस वर्ष पश्चात कितना गुना हो जा रहा है, सोनू की आयु को दो गुना, तो दो को गुणा कर लेंगे। अब यहाँ से समीकरण आप बनाइए पहले, यक्स प्लस दस, दो का करेंगे दो वाई हो जाएगा, प्लस दो का करेंगे इसमें तो बीस हो जाएगा। अक्षर को एक साइड तो यक्स माइनस दो वाई यहाँ हो जाएगा बीस, इसको पक्षांतर करें माइनस दस हो जाएगा। यक्स माइनस दो वाई अब घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, बीस में से दस घटा लेंगे दस हो जाएगा। यह समीकरण नंबर आपका कौन सा बना, दो बना। अब समीकरण एक और दो को एक जगह लिख के हल कर लीजिए। चलिए हल करते हैं। देखिए यहाँ पे लिखेंगे समीकरण एक यक्स माइनस तीन वाई बराबर माइनस दस, ठीक है। देखिए समीकरण नंबर आपका क्या है, एक है ना, एक वाला है। और समीकरण नंबर दो को यहाँ पे लिखिए यक्स माइनस टू वाई बराबर कितना है, दस है, समीकरण नंबर दो है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, इन दोनों समीकरण को विलोपन विधि से हल करेंगे। तो यहाँ से देखिए आप क्या करेंगे कि यक्स यक्स है, ये माइनस तीन वाई माइनस टू वाई, तो यहाँ पे लिखेंगे घटाने पर, इसलिए कि एक अक्षर हटना चाहिए, तो यहाँ पे लिखिए घटाने पर, घटाने पर। जैसे ही घटाने पर लिखते हैं तो नीचे का चिन्ह बदल जाता है, प्लस है तो माइनस हो जाएगा, माइनस है तो प्लस, ये प्लस है तो क्या हो जाएगा माइनस, ठीक है। देखिए यक्स में से यक्स घटेगा तो जीरो हो जाएगा, माइनस तीन वाई में से ये प्लस हो गया दो वाई, तो घटाएंगे तो कितना, तीन वाई में से दो वाई घटाएंगे तो सिर्फ वाई बचेगा, तो माइनस वाई बचेगा। इसको जोड़ लीजिए, माइनस माइनस तो माइनस कितना हो जाएगा बीस हो जाएगा, माइनस माइनस आपका हट जाता है, तो वाई बराबर कितना हुआ बीस। तो वाई का मान आपको पता चल गया कितना आ रहा है, बीस आ रहा है। अब इस y का मान समीकरण एक या दो किसी में रख के आप इस सवाल को हल कर सकते हैं। तो देखिए इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिए। अब यहाँ पे लिखेंगे, चलिए लिखते हैं यहाँ पे, लिखेंगे समीकरण एक में y बराबर बीस रखने पर, ठीक है, रख लीजिए। देखिए समीकरण एक क्या है आपका, यही है ना कि यक्स माइनस तीन वाई बराबर माइनस दस, समीकरण नंबर एक। अब क्या करेंगे कि यहाँ पे यक्स लिखेंगे और माइनस तीन गुणे वाई की जगह कितना करेंगे, वाई की जगह पे बीस करेंगे और बराबर माइनस दस। यक्स माइनस गुणा करें तीन दूना के बीस तीन साठ हो जाएगा, माइनस दस हो जाएगा। तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा, ये माइनस दस, ये इधर आएगा तो माइनस है तो प्लस हो जाएगा साठ। तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा, साठ में से दस घटाएंगे तो आपका पचास आ जाएगा, ठीक है। तो वाई का मान आया पचास। अब देखिए इसको कैसे आंसर लिखेंगे, तो आंसर जो माने रहते हैं वही लिखना रहता है आपको। तो चलिए आंसर लिख के आपको बताते हैं कि आंसर कैसे लिखना है आपको। यहाँ पे लिखेंगे आंसर, लिखेंगे नूरी की वर्तमान आयु, नूरी की वर्तमान आयु, आयु यक्स बराबर कितना है पचास ना, तो यहाँ लिखेंगे पचास वर्ष हो जाएगा, पचास वर्ष, ठीक है। फिर इसके बाद सोनू की आयु पूछा है तो सोनू की वर्तमान आयु, सोनू की वर्तमान आयु, आयु वाई बराबर कितना आया था, तो वाई बराबर दिखा देते हैं आप सभी को। वाई का मान बीस आया था तो इसका मतलब वाई का सोनू की वर्तमान आयु कितना हो जाएगा, बीस वर्ष हो जाएगा, ठीक है। तो इस सवाल को भी आप जरूर लगा लीजिएगा, इसी प्रकार से इस सवाल को लगाना है। नूरी की वर्तमान आयु यक्स बराबर पचास, सोनू की वर्तमान आयु वाई बराबर बीस वर्ष हो जाएगा और यही आपको क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। देखिए आपके सामने चौथा नंबर का सवाल है, इस ये भी आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए सबसे इम्पोर्टेंट सवाल है, ठीक है। देखिए सवाल है कि एक बहुमंजिली भवन के शिखर से देखने पर एक आठ मीटर ऊंचे भवन के शिखर और तल के अवनमन कोण क्रमशः तीस अंश और पैंतालीस अंश है। बहुमंजिली भवन की ऊंचाई, ठीक है, और दो भवनों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। अब देखिए इस प्रकार का सवाल जब भी आपके सामने आए तो आपको करना क्या है, आपके पास एक स्केल होना चाहिए। स्केल से क्या कीजिएगा कि बहुमंजिली भवन है ना, तो पहले भवन बनाइएगा, ठीक है। देखिए ये क्या है आपका बहुमंजिली भवन है, ठीक है, भवन हो गया। शिखर से देखने पर एक आठ मीटर ऊंचे भवन, आठ मीटर ऊंचे भवन का मतलब यहाँ पे एक आठ मीटर ऊंचे यानी इससे छोटा बनाइएगा, ये आठ मीटर ऊंचा आपका भवन हुआ है। देखिए यहाँ पे लिख देते हैं जिससे आपको समझ में आए कि ये बहुमंजिली भवन बनाए हैं, बहुमंजिली भवन, ये आपका बहुमंजिली भवन है। और ये क्या है आपका, ये सिर्फ भवन है, ये भवन है। और यहाँ से इसकी जो ऊंचाई दिया है सवाल प्रश्न में आठ मीटर है, कितना है ये, आठ मीटर है, ये आठ मीटर ऊंचा भवन है। अब देखिए बस इतना चीज़ है। यहाँ पे देखिए एक शब्द पकड़े अवनमन कोण, देखिए एक बहुमंजिली भवन के शिखर से, यानी यहाँ से शिखर, बहुमंजिली भवन के शिखर से देखने पर एक आठ मीटर ऊंचे भवन के शिखर, देखिए भवन का शिखर ये है और उसके तल के, तल का मतलब ये हुआ। देखिए यहाँ पे बैठ के आप देख रहे हैं तो यहाँ से इसको आप ऐसे मिलाइएगा, ठीक है, और इसको यहाँ से देख रहे हैं तो इसको ऐसे मिला लीजिएगा, ठीक है। और इसके आधार को हमेशा मिला लिया जाता है इस तरह, तो इसके आधार को आप इस प्रकार से मिला लीजिएगा। और यहाँ से जब इसके आधार को मिलाएंगे तो यहाँ से भी आप इसके आधार को इस तरह इसके समांतर, इसके समांतर ही यहाँ पे खींच लीजिएगा, ठीक है। ये बना आपका चित्र। लेकिन देखिए अवनमन कोण देखा जाता है तो यहाँ पे आप एक रेखा इस तरह खींचिएगा जिससे आपको ये पता चले कोण कहाँ पे बनाना है, तो ये ध्यान दीजिएगा, ठीक है। देखिए यहाँ से क्या कीजिएगा कि आप ऐसे रेखा खींच लीजिएगा। देखिए इससे जो कोण बनेगा, एक कोण तो इससे बनेगा और एक कोण इस रेखा से बनेगा। तो देखिए इससे जो आपका कोण बनेगा तो ये बनेगा आपका, देखिए इस वाले रेखा से जो बनेगा ये 45 अंश का बनता है, 45 अंश का कोण बनेगा, और यहाँ से इस रेखा से 30 अंश का कोण बनेगा, ठीक है। इस चीज़ को बस ध्यान दीजिएगा। अब एक चीज़ ध्यान दीजिए कि जब ये आपका अवनमन कोण होता है, तो देखिए इस रेखा से यहाँ से 45 अंश का कोण बन रहा है तो यहाँ पे भी आपको कितने अंश का, 45 अंश का ही कोण बनता है। एकांतर कोण के नियम से ऐसा होता है, ठीक है। और यहाँ से यदि ये 30 अंश इस रेखा से बनना है तो यहाँ से इसके आधार से ये 30 अंश का कोण यहाँ बन जाएगा। बस इतना चित्र को स्पष्ट रूप से साफ सुथरा बनाइएगा। अब देखिए यहाँ पे क्या कीजिएगा, इसको मान लीजिएगा यक्स, ठीक है, और इसकी पूरी ऊंचाई को यहाँ से लेके यहाँ तक इसकी पूरी ऊंचाई को आप मान लीजिएगा कैपिटल एच, ठीक है। पूरे बहुमंजिली भवन की ऊंचाई को कैपिटल एच मानिएगा। अब देखिए जब ये आठ मीटर है तो ये दोनों आपस में बराबर थी, ये आठ मीटर है तो इतना दूरी जो होगा यहाँ से लेके यहाँ तक की जो दूरी होगा ये भी आपका आठ ही होगा, ठीक है, इसलिए कि ये बराबर होता है। ये हो गया आपका आठ मीटर, ठीक। अब यहाँ पे देखिए आप अपने अनुसार अक्षर मान लीजिए, देखिए ए बी सी डी और यहाँ पे हम ई मान लेते हैं, ठीक है, इतना चीज़ मान लिए। एक चीज़ यहाँ देखिएगा कि जब बी सी आपका यक्स है तो ये भी आपको कितना होगा, यक्स ही होगा, ये इतना दूरी जो होगा यक्स ही होगा, यहाँ से लेके यहाँ तक यक्स होगा, ठीक है। ये आपका चित्र बना। और देखिए इस सवाल को आप लगाएंगे कैसे। अब यहाँ पे देखिए क्या जो चीज़ मान रहा है, क्या पूछ रहा है आपसे बहुमंजिली भवन की ऊंचाई, तो यहाँ पे मान लीजिएगा आप, ठीक है, यहाँ पे माना, चित्र बनाने के बाद मान लीजिएगा माना बहुमंजिली भवन की ऊंचाई, बहुमंजिली भवन की ऊंचाई की ऊंचाई बराबर क्या है, बहुमंजिली भवन की कैपिटल एच है, तो यहाँ लिखेंगे एच मीटर। जब मीटर में तो सभी को मीटर में लिखिएगा, एच मीटर। और देखिए एक भवन ये है, एक भवन ये है, इन दोनों भवनों के बीच की दूरी कितना है, इसलिए कि पूछा है कि दो भवनों के बीच की दूरी, तो यहाँ लिखेंगे दो भवनों के बीच की दूरी, ठीक है, दो भवनों के बीच की दूरी, बीच की दूरी बराबर यक्स मीटर, ठीक है, यक्स मीटर, ठीक है, इतना चीज मान लिए। अब ये देखिए आपके चित्र में सब कुछ है तो हर चीज़ लिखने की ज़रूरत नहीं है, बस यहाँ पे ये लिख लीजिएगा कि जो भवन ए बी है, ए बी की दूरी जो होगा सी डी के बराबर होगा, यानी कि ए बी बराबर सी डी बराबर क्या है, आठ मीटर है। फिर इसके अलावा देखिए ये आधार जो है बी सी बराबर क्या है, ए डी के बराबर है, और क्या माने यक्स है तो यक्स मीटर। बस इतना चीज़ आप लिख लीजिएगा। और चित्र में सभी कोण आपको दिखा दिए हैं तो आप कोण को लिखने की जरूरत नहीं है, यदि लिखना चाहते हैं तो कोण को भी लिख लीजिएगा। अब यहाँ पे लिखिएगा हल। हल लिखने के बाद देखिए क्या करना है कि यहाँ पे दो त्रिभुज आपके बन रहे हैं। देखिए एक त्रिभुज तो ई बी सी बन रहा है, एक त्रिभुज ई ए ई ए डी ई बन रहा है। एक चीज़ यहाँ पे और ध्यान दीजिए कि देखिए बहुमंजिली भवन की ऊंचाई पूरा यहाँ से एच है, तो यहाँ से आपका ये ऊंचाई कितना होगा, तो आप बताइए कितना होगा। तो पूरे कैपिटल एच में से यदि हम आठ मीटर घटा देंगे तो ई डी का मान पता चल जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा, ई डी लिखिएगा कितना, कैपिटल एच माइनस आठ लिखिएगा, और यहाँ पे इसको भी दिखा दीजिएगा कि ई डी बराबर कितना है आपका, ई डी बराबर है कैपिटल एच माइनस आठ मीटर। ठीक है, एक चीज़ भी मत छोड़िएगा, जो चीज़ अपने तरफ से लिखिएगा सबको यहाँ पे लिख लीजिएगा। अब हल करने के बाद देखिए क्या करना है आपको, यहाँ पे ए डी ई त्रिभुज में चलेंगे, यहाँ पे लिखेंगे त्रिभुज ए डी ई में। जब ए ई डी में चलेंगे तो अब देखिए यहाँ पे क्या है आपका कि यहाँ पे लंब है और ये आधार है। देख लीजिए चित्र में यहाँ पे ये लंब है, ये आधार है। तो जब लंब और आधार पता रहता है तो कौन सा फार्मूला लगाता है, यहाँ लगता है टेन। और कोण का नाम क्या है, ए है ना, तो टेन ए लीजिएगा और लंब बटा के आधार फार्मूला लिखिएगा, लंब अपान आधार। ठीक है, यहाँ पे देखिए लंब क्या है आपका, डी ई है ना, यहाँ पे लिखिएगा लंब डी ई बटा के, डी ई बटा के आधार क्या है, ए डी है, यहाँ पे देख लीजिए ए डी है तो यहाँ पे ए डी लिखिएगा, ए डी। अब देखिए टेन ए का मान कितना है आपका, ए का मान तीस है तो तीस रखिएगा, तो यहाँ पे चलिए तीस रख लेते हैं, बराबर डी ई का मान कितना है, कैपिटल एच माइनस आठ है तो यहाँ पे कैपिटल एच माइनस आठ रखिएगा, अपान ए डी का मान कितना है, तो ए डी के देखिए यक्स है तो यहाँ पे यक्स रखिएगा और इसको हल कीजिएगा। देखिए टेन तीस अंश का मान कितना होता है, तो टेन तीस अंश का मान होता है एक बटा के रूट में तीन, ठीक है, बराबर कैपिटल एच माइनस आठ बटा के कैपिटल, यहाँ पे यक्स है ना तो यहाँ पे यक्स रखिएगा। अब तिरिया गुणा कर लीजिए, यक्स का एक में करेंगे तो यक्स हो जाएगा, यहाँ पे तिरिया गुणा करेंगे तो करड़ी में तीन कोष्ट में एच माइनस आठ, इतना चीज़ रखिएगा। ठीक है, जब इतना चीज़ आपको पता चल जाएगा तो अब देखिए आपको क्या करना है। ठीक है, चलिए इसको समीकरण नंबर एक मान लेते हैं।
अब देखिए दूसरे त्रिभुज में चलिए, देखिए इस त्रिभुज में हल किया है आप, इस त्रिभुज में हल कर लिया। अब चलिए बी सी ई त्रिभुज में चलते हैं, ठीक है। और यहाँ पे लिखिएगा त्रिभुज बी सी ई में, ठीक है। अब बी सी ई में जब चले आए तो देखिए इस त्रिभुज में बी सी ई में चले तो यहाँ पे देखिए ये लंब पता है और ये क्या पता है आपको, आधार पता है। तो यहाँ पे लिखेंगे टेन, टेन फार्मूला यहाँ पे भी लगेगा। यहाँ लिखिएगा टेन, और कोण का नाम देखिए क्या लेंगे, बी लेंगे ना, इसलिए बी है तो बी लीजिएगा, बी बराबर फार्मूला यही होगा लंब बटा के आधार, ठीक है। यहाँ पे लंब देखिए आपको अक्षर लिखना मत भूलिएगा ना, देखिए सी ई पूरा ये लंब है आपका तो सी ई लिखेंगे और आधार बी सी है तो बी सी लिखेंगे। तो यहाँ पे लिखिएगा लंब है आपका ई सी बटा के बी सी, लिख लिए। टेन बी, देखिए बी का मान कितना है आपका, देखिए कोण कितना है बी का, तो बी का देखिए पैंतालीस अंश, तो यहाँ पे लिखिए पैंतालीस अंश, पैंतालीस अंश बराबर ई सी का मान आपको कितना है, देखिए ई सी ये पूरा कैपिटल एच माने है और बी सी कितना है यक्स, तो यहाँ पे क्या करेंगे कि ई सी का मान कैपिटल एच है तो कैपिटल एच रखिएगा और बी सी का मान कितना है आपका, तो बी सी का है यक्स, तो यक्स रखिएगा। अब देखिए टेन पैंतालीस अंश का मान कितना होता है, तो आप सभी को पता है कि एक होता है कैपिटल यक्स बटा की कैपिटल एच बटा की यक्स। अब तिरिया गुणा कर लीजिए, जब तिरिया गुणा करेंगे तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा एच। देखिए यहाँ पे आपका आया ये, ठीक है, ये समीकरण नंबर मान लीजिएगा, चलिए दो मान लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे आपका इतना चीज़ करने के बाद देखिए आपको क्या करना है, ध्यान दीजिएगा एकदम सवाल पे, ठीक है। देखिए यहाँ पे अब क्या करेंगे कि यक्स का मान क्या करेंगे, समीकरण नंबर एक में रख के इसको हल करेंगे। तो चलिए यहाँ पे लिखते हैं कि समीकरण एक में यक्स बराबर कैपिटल एच रखने पर, रखने पर, चलिए अब रख लेते हैं, पहले समीकरण नंबर एक लिख लेते हैं। देखिए समीकरण नंबर ये एक है ना आपका, यहाँ पे लिखिएगा यक्स बराबर करड़ी में तीन कोष्ठ में एच माइनस आठ, ठीक है, ये समीकरण नंबर आपका एक है। अब यहाँ पे यक्स की जगह पे कैपिटल एच रख लीजिए, तो कैपिटल एच करड़ी में तीन करड़ी में तीन है ना, देखिए यहाँ पे कोष्टक बना लीजिए, बड़ा कोष्टक चलिए बना लेते हैं समझने के लिए। यहाँ पे हो जाए कैपिटल एच माइनस आठ, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे कि यहाँ से कैपिटल एच का मान ज्ञात करना है, तो देखिए कैपिटल एच बराबर करड़ी तीन का एच में करेंगे तो एच करड़ी में तीन हो जाएगा, माइनस आठ का करेंगे तो आठ करड़ी में तीन हो जाएगा। अब इसको इधर पक्षांतर कर लीजिएगा, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ आप थोड़ा सा क्लियर करिए, देखिए ये माइनस में है ना, तो हम माइनस वाला को इधर लाएंगे जिससे ये प्लस हो जाए, और इसको इस साइड पक्षांतर करेंगे तो इसको उठा के इधर लाते हैं, तो देखिए ये माइनस आठ कड़ी में तीन है तो इधर पक्षांतर करेंगे तो ये प्लस में आठ कड़ी में तीन हो जाएगा। यहाँ पे एच कड़ी में तीन है, इसको इधर लाएंगे तो माइनस कैपिटल एच हो जाएगा।
यहाँ पे आठ करड़ी में तीन है, यहाँ से क्या करेंगे आप कॉमन लीजिएगा कैपिटल एच, तो कैपिटल एच कॉमन ले लिए, यहाँ से होगा करड़ी में तीन माइनस एक। अब देखिए कैपिटल एच का मान ज्ञात करना है तो इसको पक्षांतर कर लेते हैं। देखिए आठ बटा के करड़ी में तीन अपान ये क्या हो जाए करड़ी में तीन माइनस वन बराबर कैपिटल एच। तो कैपिटल एच का मान इतना हुआ, लेकिन एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि कभी भी हर में करड़ी का मान नहीं होना चाहिए। तो इसके लिए क्या किया जाता है कि इसको परिमेयकरण करके यहाँ से हटाते हैं। तो देखिए इसी सवाल को थोड़ा सा इस प्रकार से लिख लेते हैं, आठ करड़ी में तीन अपान करड़ी में तीन माइनस वन, इसी को ऐसे लिख दिए ना, मतलब एच को इधर ऐसे लिख लिए। अब देखिए यहाँ परिमेयकरण करना, परिमेयकरण करने का मतलब क्या होता है कि जितना यहाँ पे लिखा है इसी का अंश में गुणा गुणा करेंगे, माइनस है तो प्लस से गुणा हो जाता है अंश में, और इसी के गुणा हर में करते बस चिन्ह बदल देते हैं, तो करड़ी में तीन प्लस वन हो जाएगा, ठीक है, ये प्लस वन समझिएगा। अब गुणा कर लेते हैं, देखिए इसका गुणा करेंगे, इसमें कीजिए तो देखिए आठ और कड़ी तीन, कड़ी तीन का गुणा करेंगे तो तीन होगा, तो आठ तीन के चौबीस हो जाएगा, प्लस आठ कड़ी तीन का एक में गुणा करेंगे तो आठ कड़ी में तीन हो जाएगा अपान। ये देखिए ए प्लस बी और ए माइनस बी वाला फार्मूला है ना, तो यहाँ पे फार्मूला को आप दिखा सकते हैं। चलिए यहाँ पे फार्मूला दिखा देते हैं। यदि आपको एक क्वेश्चन में ए प्लस बी मिल जाए और अगले क्वेश्चन में ए माइनस बी मिलता है तो इसे आप direct A square minus B square लिखा जा सकता है। ये फार्मूला आपको कई बार बता चुके हैं। देखिए यहाँ कड़ी तीन का स्क्वायर करेंगे यानी कड़ी तीन का स्क्वायर माइनस एक का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक। अब देखिए यहाँ पे चौबीस प्लस आठ कड़ी में तीन है अपान, यहाँ कड़ी तीन का स्क्वायर करेंगे तो तीन हो जाएगा। चलिए थोड़ा सा इसको ऊपर कर लेते हैं, माइनस एक का स्क्वायर करेंगे तो एक कर लेंगे। अब इन दोनों में कॉमन देखिए कितना है, तो देखिए इन दोनों में कॉमन चौबीस और आठ में से देखेंगे तो आप दो कॉमन ले लीजिए, यहाँ बचेगा बारह प्लस दो चौको आठ हो जाएगा, यानी चार करोड़ में तीन बचेगा। और यहाँ पे देखिए तीन में से एक घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, दो से दो आपका कट जाएगा, यानी कि यहाँ पे आएगा बारह प्लस चार करोड़ में तीन मीटर, ठीक है। तो कैपिटल एच का मान इतना आया। अब देखिए कैपिटल एच का मान इतना आया आपको, तो यही क्या माने थे, बहुमंजिली भवन की ऊंचाई माने थे। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, जब यहाँ पे मान आया था यक्स का मान एच के बराबर आया था, तो इसका मतलब हुआ कि यक्स जितना होगा उतना ही कैपिटल एच होगा। यहाँ से लिख सकते हैं कि समीकरण दो से, यहाँ से लिखेंगे समीकरण दो से, समीकरण दो देखिए आपको क्या माने थे, यहाँ माने थे कि यक्स, अरे मतलब हल करने के बाद यक्स बराबर क्या आया था आपका कैपिटल एच। इसका मतलब जितना यक्स, देखिए यक्स बराबर कैपिटल एच बराबर कितना हो जाएगा, बारह प्लस चार करोड़ में तीन मीटर हो जाएगा, ठीक है। इतना लिखने के बाद देखिए ये आपका हो गया। आंसर लास्ट में कैसे लिखेंगे, जो माने रहते हैं उसी को आंसर लिखना पड़ता है। देखिए आंसर कैसे लिखेंगे, तो आप माने बहुमंजिली भवन की ऊंचाई कैपिटल एच, दो भवनों के बीच की दूरी यक्स मीटर, यहाँ पे बस उसी को लिख देंगे बहुमंजिली। देखिए यहाँ पे लिखिए एक बहुमंजिली, बहुमंजिली भवन की ऊंचाई की ऊंचाई बराबर कैपिटल एच माने थे, एच का मान कितना आया? बारह प्लस चार करड़ी में तीन, ठीक है। और यहाँ पे मीटर लिख लीजिए, मीटर मात्रक लिखना मत भूलिएगा बोर्ड के एग्जाम में, ठीक है। अब देखिए दो भवनों के बीच की दूरी, दो भवनों के बीच की दूरी, बीच की दूरी स्मॉल एक्स माने थे और ये कितना आया है? बारह प्लस चार करोड़ में तीन मीटर में बस कर लीजिए, ठीक है। तो ये था आपका इसका आंसर और लगाने का तरीका ये था। एक बार सवाल को आप चाहे तो पूरा देख सकते हैं, ये देख सकते हैं पूरे सवाल को। आप इसको उतार के प्रैक्टिस एक दो बार कर लीजिए, फिर इसके बाद इसको आप उतार लीजिएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से जैसे आपको समझाएं इस तरह इस सवालों को प्रैक्टिस जरूर कर लीजिएगा। सबसे इंपॉर्टेंट सभी सवाल आपको करा रहे हैं, ठीक है। देखिए इसके बाद आपका आठवां नंबर का सवाल है। देखिए जितने भी सवाल आप करा रहे हैं आज, ये सभी छः छः नंबर का सवाल है। इन सवालों को जरूर आप प्रैक्टिस कर लीजिए। देखिए आठवां भी सवाल है तो इस सवाल को भी बता देते हैं, दोनों में से कोई एक सवाल आ सकता है आपका। देखिए यहाँ पे दिया है कि भूमि के एक बिंदु P से एक दस मीटर ऊंचे भवन के शिखर का उन्नयन कोण तीस अंश है। भवन के शिखर पर एक ध्वज को लहराया गया है और P से ध्वज के शिखर का उन्नयन कोण पैंतालीस अंश है। ध्वज दंड की लंबाई और बिंदु P से भवन की दूरी ज्ञात कीजिए, जहां कड़ी तीन का मान दिया एक दशमलव सात तीन दो आपको रखना पड़ेगा। अब देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, पहले तो आप चित्र बनाना सीखिए, फिर उसके बाद तो सवाल लगा लेंगे, ठीक है। तो देखिए आप चित्र कैसे बनाएंगे, यहाँ पे कह रहा है कि भूमि के एक बिंदु P से, यानी भूमि पे कोई एक बिंदु P है तो यहाँ पे एक बिंदु ऐसे ले लीजिएगा, ये भूमि पे कोई एक बिंदु P है, ठीक है। इसका नाम चलिए हम P रख लेते हैं। बिंदु P से एक दस मीटर ऊंचे भवन है, तो भवन क्या है, दस मीटर है, तो यहाँ पे सीधा एक लाइन इस तरह खींच लीजिएगा। ये क्या है आपका दस मीटर ऊंचा भवन है। शिखर का उन्नयन कोण तीस अंश है, यानी शिखर का उन्नयन कोण तीस अंश का मतलब कि यहाँ से जब इसको देखा जा रहा है तो तीस अंश का कोण बन रहा है, ठीक है। और इसको थोड़ा सा आप मिला लीजिएगा अच्छे से, चलिए इसको मिला लेते हैं। यहाँ तीस अंश का आपका कोण बन गया, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। और ये भवन की ऊंचाई कितना है, दस मीटर है, तो चलिए दस मीटर हो गया। जैसे देता है सवाल में उसी तरह बनाना रहता है। भवन के शिखर पर एक ध्वज को लहराया गया है, मतलब इसके शिखर पर एक ध्वज है। ध्वज मतलब एक सीधा है, बस इस तरह आपको क्या करना है, एक बस इसी तरह लाइन खींचना है, ठीक है, इस तरह मिला लीजिएगा। ये आपका क्या है, देखिए ये तो भवन था, देखिए यहाँ से ये भवन है, ये भवन है, ये ध्वज को लहराया गया, ये क्या है आपका, यहाँ से लेके यहाँ तक ये ध्वज है, तो चलिए ध्वज लिख लेते हैं।
ध्वज है, जिससे आपको समझ में आए। अब कह रहा है कि ध्वज को लहराया गया है और ठीक है, और पी से ध्वज के शिखर का उन्नयन कोण कितना दिया, 45 अंश। देखिए यहाँ से जब इसको देखा जा रहा है, ठीक है, ध्यान, ध्यान दीजिए, इसको जब देखा जा रहा है ये 45 अंश का कोण बना रहा है। एक चीज़ इस सवाल में ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे उन्नयन कोण का है ना, उन्नयन कोण का मतलब होता है कि नीचे से शिखर को देखना होता है। अवनमन कोण का मतलब इसके पहले वाला जो सवाल लगाए थे वहाँ पे अवनमन कोण दिया था। अवनमन कोण का मतलब होता है कि ऊपर से ना शीर्ष पे बैठ के नीचे देखना। इन पॉइंटों को जरूर क्लियर कर लीजिएगा कि उन्नयन कोण क्या होता है, अवनमन कोण क्या होता है। यहाँ पे हो गया 45 अंश। अब यहाँ पे ध्वज दंड की लंबाई यानी इसकी लंबाई, तो देखिए इसकी लंबाई को यहाँ से यहाँ तक जो है स्मॉल एच मीटर मान लेते हैं। जब मीटर में दिया रहेगा तो मीटर मान लीजिएगा सब, स्मॉल एच मीटर है, ठीक है। और बिंदु पी से भवन की दूरी यानी पी से भवन की दूरी को हम यक्स मीटर मान लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पे नाम देखिए पी दिया है तो पी, आप यहाँ पे नाम अपने मन से ले लीजिएगा, ठीक है। ए ले लेते हैं, बी ले लेते हैं, सी ले लेते हैं, ये नाम अपने से लिया लिया जाता है। यहाँ से यहाँ तक देखिए ये हो गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ से और यहाँ तक की पूरी दूरी को आप कैपिटल एच मान लीजिए। ये पूरी दूरी, पूरा ऊंचाई जो है जिसमें भवन और ध्वज दोनों की जो ऊंचाई है कैपिटल एच मान लीजिएगा, एच मीटर, ठीक है। अब देखिए जितना चीज़ आप माने हैं उसे उसी को अपने में लिखेंगे। कैसे लिखेंगे, माना, ठीक है। ध्वज दंड की लंबाई मानेंगे, इसलिए कि ध्वज दंड की लंबाई पूछा है तो यहाँ पे मानेंगे माना ध्वज दंड, ध्वज दंड की लंबाई क्या माने हैं, स्मॉल एच है तो स्मॉल एच मीटर हो जाएगा, ठीक। इसके बाद बिंदु पी से भवन की दूरी, तो लिखेंगे बिंदु पी से भवन की दूरी बराबर यक्स मीटर, ठीक है। अब इसके अलावा ये हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपको क्या है, ए और सी यानी कि ए सी बराबर कितना माने हैं, ए सी बराबर कैपिटल एच मीटर है, ठीक। अब चित्र बना दिए हैं तो हर चीज़ को लिखने की ज़रूरत आपको नहीं है। अब यहाँ पे लिखिएगा हल, और देखिए इसमें भी जब दो कोण दिया है तो दो त्रिभुज बन रहा है, एक त्रिभुज ये है और एक त्रिभुज पी ए सी है। तो पहले क्या कीजिए, इस त्रिभुज में चलते हैं तो लिखेंगे कि त्रिभुज पी ए बी में, पी ए बी में लिखेंगे तो अब देखिए यहाँ पे आपको क्या पता है, एक देखिए इस त्रिभुज के लिए देखेंगे, इस त्रिभुज के लिए तो यहाँ लंब है और आधार है, तो लंब और आधार पता रहेगा तो कौन सा फॉर्म लगाना है, टेन लगाना है। टेन यहाँ पे लिखेंगे क्या, पी लिख लीजिएगा। चलिए पी लिख लेते हैं इस त्रिभुज के लिए। यहाँ लंब बटा के क्या हो जाएगा आपका, आधार होगा, देखिए इस त्रिभुज में लंब क्या है आपका, ए बी है, तो यहाँ पे अक्षर में ए बी दिखा दीजिएगा, और आधार क्या है, पी ए है, तो पी ए दिखा दीजिएगा। अच्छा इस त्रिभुज के लिए टेन पी का मान कितना लेना है आपको, तीस अंश है तो तीस अंश लेंगे, बराबर ए बी का मान दस है तो दस ले लीजिए, पी ए का मान यक्स है तो यक्स ले लीजिए, ठीक है। अब देखिए टेन तीस अंश का मान आप सभी को तो याद हो गया होगा कि एक बटा कड़ी तीन होता है, दस बटा के यक्स, तिरिया गुणा कर लीजिए, यक्स के एक में करेंगे यक्स हो जाएगा, दस के कड़ी तीन में गुणा करेंगे दस कड़ी में तीन हो जाएगा। ये हो गया आपका मीटर में। लेकिन एक चीज़ देखिएगा, सवाल में आपको कड़ी तीन का मान दिया है कितना, एक दशमलव सात तीन दो दिया है ना, कितना दिया है सात तीन दो। यहाँ पर रखेंगे यक्स बराबर दस गुणे कड़ी तीन का मान रख लेते हैं एक दशमलव सात तीन दो। जब रखिएगा तो बगल में इस तरह लिख लीजिएगा कड़ी तीन बराबर आपका होता है एक दशमलव सात तीन दो, ठीक है, इस तरह रख लीजिएगा। अब गुणा कर लीजिए, जब गुणा करेंगे तो सत्रह बत्तीस होगा, दशमलव तीन अंक, अंक पे है या दस का गुणा करेंगे तो एक जीरो बढ़ जाएगा, तीन अंक पे दशमलव, तीन अंक पे दशमलव लगा दीजिएगा, यक्स बराबर, तो यक्स बराबर हुआ सत्रह दशमलव तीन दो मीटर, ठीक। जीरो हटा देंगे, जीरो का कोई मतलब नहीं होता है, दशमलव के बाद लगा है तो ये आपका आया, ठीक है। इस त्रिभुज से तो आपको ये चीज़ पता चल गया। चलिए अभी क्या करते हैं कि ध्वज दंड की लंबाई भी ये भी ज्ञात करना है, तो पूरी इस ऊंचाई मतलब इस पूरे त्रिभुज में चलिए पी ए सी में, यहाँ पे लिखिएगा त्रिभुज पी ए सी में, यहाँ पे जब ध्यान देंगे तो आपको ये लंब पता है और आधार पता है, तो फार्मूला वही लगेगा आपका कि टेन पी बराबर कितना हो जाएगा, लंब बटा के आधार हो जाएगा, लंब बटा के आधार। लंब का मान क्या है, देखिए लंब का मान है ए सी, पूरा ए सी है, और आधार का मान क्या है पी ए है, तो पूरा लिखिए। चलिए यहाँ पे लिखते हैं ए सी पी ए। देखिए इस त्रिभुज के लिए टेन पी का मान कितना है, तो इस त्रिभुज के लिए देखेंगे पी ए सी के लिए तो कितने अंश का है, पैंतालीस अंश का, तो यहाँ पे पैंतालीस अंश रखिएगा, टेन पैंतालीस अंश बराबर ए सी का मान कितना है, कैपिटल एच है तो कैपिटल एच रख लीजिएगा। पी ए का मान कितना है, पी ए का मान यक्स है तो यक्स रख लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए टेन पैंतालीस अंश का मान कितना रखेंगे, टेन पैंतालीस अंश का मान होता है एक, यहाँ पे कैपिटल एच अपान यक्स, तिरिया गुणा करें यक्स का एक में करेंगे यक्स बराबर कैपिटल एच। अब एक चीज ध्यान दीजिएगा यहाँ फ्रेंड्स, ठीक है, यहाँ पे आपको कैपिटल एच का मान नहीं ज्ञात करना है, सवाल में जो ज्ञात करना है सिर्फ स्मॉल एच का मान ज्ञात करना है, इसलिए कि ध्वज दंड की लंबाई, ये कैपिटल एच क्या है, यहाँ से लेके यहाँ तक पूरी दूरी है, तो इसका मतलब कैपिटल एच की जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, इस एच प्लस दस, तो यहाँ पे इसको आप दिखा सकते थे कैपिटल एच बराबर कितना होता है कि स्मॉल एच प्लस दस, तो या इसका मतलब हुआ कि जहाँ पे कैपिटल एच है वहाँ पे आपको एच प्लस दस रखना पड़ेगा। तो चलिए इस सवाल में रख के इसको हल करते हैं। देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, कि यक्स बराबर कैपिटल एच की जगह पे अभी बताएं आपको क्या लिखना है, एच प्लस दस रखना, क्यों रखना है, तो यहाँ पे दस है और ये एच, तो इन दोनों का योग ही होगा, तो यहाँ पे रख लीजिए। चलिए तो कैपिटल एच की जगह पे आप रखेंगे स्मॉल एच प्लस दस, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपको क्या है, कैपिटल यक्स का मान मतलब यक्स का मान कितना पता चला है, सत्रह दशमलव तीन दो, तो यहाँ पे रखिएगा सत्रह दशमलव तीन दो बराबर एच प्लस दस। आपको स्मॉल एच का मान ज्ञात करना है तो क्या करेंगे, दस को पक्षांतर करेंगे, यहाँ सत्रह दशमलव तीन दो होगा, दस इधर आएगा तो माइनस दस हो जाएगा स्मॉल एच। तो सत्रह दशमलव तीन दो में से दस को घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, सात दशमलव तीन दो एच का मान होगा, ठीक है। ये तो स्मॉल एच का मान हुआ। अब देखिए आंसर कैसे लिखेंगे, यहाँ आंसर लिखिएगा आप, जो चीज़ माने है उसे ही आंसर में लिखना है। तो देखिए आप क्या माने थे, ध्वज दंड की लंबाई स्मा एच मीटर, तो यहाँ पर लिखिएगा ध्वज दंड की लंबाई, ध्वज दंड की लंबाई, ध्वज दंड की लंबाई स्मॉल एच बराबर कितना होगा, सात दशमलव तीन दो मीटर, ठीक है। फिर इसके बाद बिंदु पी से, बिंदु पी से भवन की दूरी बराबर यक्स बराबर कितना आया था आपका, तो यक्स बराबर आया था सत्रह दशमलव तीन दो मीटर, ठीक है। तो इस प्रकार से इस सवाल को आपको लगाना था, जैसे बताएं इसी तरह आप पूरे सवाल को एक बार पुनः दिखा देते हैं। ये देखिए सवाल आप पूरा इसी तरह उतार लीजिए, सवाल को देख लीजिए, इस प्रकार से सवाल को तैयार कर लीजिए। तो यहाँ पे था आपका दोनों जो क्वेश्चन छः नंबर का है, इन दोनों प्रश्न में से कोई भी प्रश्न पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न क्या है आपका पांचवा नंबर का, ठीक है। देखिए इस प्रश्न को भी आप सिंपल तरीका से लगाएंगे, बस लगाने का तरीका पता होना चाहिए, ठीक है। लगाने का तरीका पता है तो आप आसानी से लगा लेंगे। देखिए सवाल है, ये भी आपका बोर्ड के एग्जाम में ऐसे सवाल देगा तो ये भी छः नंबर का देगा। सिर्फ देखने में बड़ा है लेकिन बहुत सिंपल सा सवाल ये होता है। एक बर्तन में एक उल्टे शंकु के आकार का है, इसकी ऊंचाई आठ सेंटीमीटर और इसके ऊपरी जो खुला हुआ है सिरे की त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर, यह ऊपर तक पानी से भरा हुआ है। जब इस बर्तन में शीशे की कुछ गोलियां जिनमें प्रत्येक का जीरो दशमलव पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक गोला है डाली जाती है तो इसमें से भरे हुए पानी का एक चौथाई, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, एक चौथाई भा-, एक चौथाई भाग बाहर निकल जाता है। बर्तन में डाली गई शीशे की गोलियों की संख्या आपको ज्ञात करना है। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे। देखिए पहले आप क्या करेंगे, पहले एक शंकु बनाएंगे, और शंकु कैसे बनाना, उल्टा बनाना है। यहाँ शब्द ध्यान दीजिए, उल्टा बनाना है। तो चलिए एक शंकु हम बना लेते हैं, ठीक है। यहाँ से एक शंकु बनाते हैं, आप ध्यान दीजिएगा शंकु कैसे बनाएंगे। यहाँ पे हम शंकु एक बना लेते हैं, इस तरह करके बनाइएगा।
और देखिए फ्रेंड्स, एक चीज़ यहाँ पे बता देते हैं, आपको क्लियर कर देते हैं, यदि बोर्ड के एग्जाम में आप सवाल लगाइएगा लगाइएगा तो इन सभी सवालों को जो चित्र वाला रहेगा आप पेंसिल से लगाइएगा, पेंसिल से चित्र को बनाइएगा, ठीक है। अब इसमें कह रहा है कि ऊपर सिरे की त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर, देखिए ऊपर जो सिरे का त्रिज्या दिया इस शंकु का, ये कितना दिया है, पाँच सेंटीमीटर है, तो ये पाँच सेंटीमीटर आप कर लीजिएगा, ठीक है, पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। और इसकी ऊंचाई जो दिया है कितना दिया है, तो ऊंचाई का मतलब हुआ कि यहाँ से लेके यहाँ तक इसकी ऊंचाई दिया है आपका, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक इसकी ऊंचाई दिया है आपका आठ मीटर, तो यहाँ पे लिख लीजिएगा आठ मीटर, ठीक है, आठ मीटर लिख लिए। तक पानी से भरा, इसमें क्या है आपका पानी इस तरह भरा है, ठीक है, इस तरह क्या है आपका पानी भरा है इसमें पूरा, ठीक है, इस तरह ये पानी पूरा भरा है, ठीक, ये मान लीजिए इसमें पूरा पानी आपका भरा है, ठीक है। सिरे की त्रिज्या हो गई, यह ऊपर तक पानी से भरा हुआ है। जब इस बर्तन में शीशे की कुछ गोलियां जिनमें प्रत्येक का जीरो दशमलव पाँच सेंटीमीटर, मतलब इसमें गोलियां डाला गया है, देखिए इस प्रकार से गोली होगा, इस तरह इसमें आप गोली डाल दिए हैं सवाल के अकॉर्डिंग जो सवाल कर रहा है, इस तरह इसमें गोली आ गया। तो पूछ रहा है कि गोली की त्रिज्या दिया है जीरो दशमलव पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले डाला जाता है, इसमें से भरे हुए पानी के एक चौथाई भाग बाहर निकल जाता है, तो बर्तन में डाली गई शीशे की गोलियों की संख्या ज्ञात कीजिए। अब देखिए जब संख्या ज्ञात करना है तो यहाँ मान लीजिएगा माना, ठीक है, जैसे बता रहे इस सवाल को इसी तरह लगाइएगा, माना गोलियों की संख्या जो होगा, गोलियों गोलियों की संख्या क्या मानेंगे, स्मॉल एन, यानी गोलियों की संख्या क्या होगा, स्मॉल एन होगा। अब देखिए यहाँ पे आपको दिया क्या है, ठीक है, इतना चीज मान लिए। अब यहाँ पे शंकु की त्रिज्या देखिए दिया है, तो यहाँ पे लिखिएगा शंकु की त्रिज्या, शंकु की त्रिज्या को आप किससे दिखा रहे हैं, चलिए स्मॉल are से दिखा रहे हैं, कितना दिया, पाँच मीटर दिया है। इसके अलावा शंकु की ऊंचाई कितना दिया है, तो लिखेंगे शंकु की ऊंचाई स्मॉल एच कितना दिया है, आठ मीटर, तो आठ मीटर कर लेंगे, ठीक है। अब शंकु का आयतन ज्ञात करते हैं, देखिए शंकु का आयतन, शंकु का आयतन का फार्मूला क्या होता है, तो आप सभी को पता है कि शंकु का आयतन का फार्मूला होता है एक बटा के तीन पाई आर स्क्वायर एच। अब यहाँ पे मान रख लेते हैं, देखिए एक बटा के तीन गुणे पाई, पाई का मान यहाँ पे मत रखिएगा, ठीक है, बस इसी तरह पाई लिखिएगा। और गुणे आर के जगह कितना है, तो आर के जगह पे पाँच है तो पाँच है, स्क्वायर है तो स्क्वायर कर लीजिए, और गुणे स्मॉल एच का मान आठ है तो आठ कर लीजिए। इसको हल कीजिए, देखिए एक बटा के तीन गुणे पाई गुणे पाँच के स्क्वायर करेंगे पच्चीस हो जाएगा और गुणे आठ हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे गुणा कर लीजिए, पच्चीस का आठ में करेंगे तो पच्चीस आठ है दो सौ, दो सौ का एक में करेंगे दो सौ हो जाएगा ये, और पाई के करेंगे तो पाई हो जाएगा बटा के तीन हो जाएगा। ये मीटर में दिया है तो मीटर का क्यू हो जाएगा, ठीक है। तो शंकु का आयतन तो आपका आ गया कि एक सौ दो सौ बटा दो सौ बटा पाई अपान तीन मीटर क्यू हो गया।
अब यहाँ पे एक गोली जो दिया है इसका आयतन ज्ञात करते हैं। यहाँ पे सवाल में देखिए कि गोली का त्रिज्या दिया है, गोली का त्रिज्या दिया है, त्रिज्या जो दिया है आर वन दिया है। चलिए देखिए यहाँ पे आर माने तो इसको आर वन मान लेते हैं। और गोली की त्रिज्या सवाल में कितना दिया है, तो आप गोली की त्रिज्या को दिखा देते हैं कितना दिया है, जीरो दशमलव पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या है। यहाँ पे रखिएगा जीरो दशमलव पाँच मीटर में है तो मीटर कर लीजिएगा, ठीक है। मीटर दिया ना, एक बार देख लीजिए आप, सेंटीमीटर में दिया है, यहाँ पे ध्यान दीजिए फ्रेंड्स। एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है। हर जगह मात्रक जो लिखा है किसमें लिखा है, सेंटीमीटर में है ना। तो ये जितने भी आप लिखिएगा सेंटीमीटर में लिखिएगा ना। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान कर लीजिए, सेंटीमीटर और मीटर को यहाँ पे काट दीजिएगा। यहाँ पे भी आपको क्या करना है, सेंटीमीटर ही लिखना है, हर जगह सेंटीमीटर आप कर लीजिए फ्रेंड्स। थोड़ा सा लिखते समय मिस्टेक हुआ है, सेंटीमीटर। बस आपको मात्रक बदलना है, मात्रक को ध्यान से लिखिएगा, जो दिया रहेगा सवाल में वही लिखना रहता है। यहाँ पे सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर का क्यूब कर लीजिएगा, सेंटीमीटर का क्यूब। तो यहाँ पे भी क्या होगा आपका सेंटीमीटर ही होगा, ठीक, हर जगह सेंटीमीटर रहेगा। अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, पहले यहाँ पे एक गोली भी इसमें डाला जा रहा है, तो पहले एक गोली का आयतन ज्ञात करते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे एक गोली का आयतन। तो अब गोली के आयतन का फार्मूला क्या होता है, देखिए इसका फार्मूला जो होता है, ठीक है, चार बटा के तीन पाई आर वन का क्यू हो जाएगा। अब यहाँ पे मान रख लेते हैं, देखिए चार बटा के तीन, पाई का मान मत रखिएगा, पाई इसी तरह रहने दीजिएगा। आर वन के जगह कितना दिया, जीरो दशमलव पाँच है, तो जीरो दशमलव पाँच का क्यू कर लीजिएगा, जीरो दशमलव पाँच का क्यू हो जाएगा ये, ठीक है। अब इसको हल कर लेते हैं, देखिए कैसे हल करेंगे, चार बटा के तीन गुणे पाई गुणे, अब इसको हल करेंगे, देखिए पाँच का क्यू करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ पच्चीस, और दशमलव तीन अंक पे लगेगा तो दशमलव यही हो जाएगा, जीरो दशमलव एक दो पाँच का मतलब दशमलव पाँच का क्यू करेंगे तो इतना होगा। अब यहाँ से क्या करते हैं, दशमलव हटाते हैं, देखिए दशमलव हटेगा कैसे, पाई गुणे दशमलव तीन अंक पे लिखिएगा एक सौ पच्चीस, दशमलव का स्थान पे एक, दशमलव के बाद कितने अंक है, एक दो तीन, तीन गो अंक है, तीन को जीरो नीचे बढ़ा दीजिएगा, यहाँ से आपका दशमलव ये हट जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ से ये चीज़ हट गया तो बस इतना ही रहने दीजिए, फिर उसके बाद समझाते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ लिखिएगा प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार, ठीक है। यहाँ पे मतलब शंकु का आयतन को हम मान लेते हैं क्या, भी, और गोली के आयतन को क्या मान लेते हैं, भी वन, इसलिए त्रिज्या आर वन लिया तो भी वन मान लीजिए। सवाल में देखिए आपको क्या कह रहा है, सवाल एक बार ध्यान से पढ़ लीजिए फिर सवाल समझ में आ जाएगा।
कि एक बर्तन एक उल्टे शंकु के आकार का है, इसकी ऊंचाई आठ सेंटीमीटर है और इसकी ऊपरी सिरे की त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर या ऊपर तक पानी से पहले भरा हुआ था, ठीक है। अब इसमें कह रहा है कि जब इस बर्तन में शीशे की कुछ गोलियां जिनमें प्रत्येक जीरो दशमलव पाँच सेंटीमीटर मीटर त्रिज्या वाला एक गोला डाला जाता है तो इसमें से भरे हुए पानी की एक चौथाई भाग क्या होता है, बस यही सवाल में समझना है, एक चौथाई भाग पानी बाहर निकल जाता है। देखिए जब ये चित्र है, इसमें जब गोली डालेंगे पूरा ऊपर तक शंकु पानी से भरा भरा है, तो इसमें यदि गोली की जितनी संख्या डालेंगे उतना ही पानी का आयतन क्या होगा, बाहर निकलता है। तो इसका मतलब एक चौथाई पानी बाहर निकल जा रहा है, तो शंकु का जो आयतन निकला है इसका एक चौथाई भाग कर देंगे तो गोली के आयतनों के इस आयतन के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ पे जब प्रश्नानुसार लिखे हैं तो देखिए यहाँ पे क्या है आपका कि गोली का आयतन मान लीजिए we one है और शंकु का आयतन क्या है आपका भी है। यहाँ पे जो गोली का आयतन कितना दिया देखिए चार बटा के तीन पाई गुणे एक सौ पच्चीस बटा के यहाँ पे सौ एक हज़ार है, ठीक है, एक हज़ार है बराबर। अब देखिए इसमें क्या होगा कि एक चौथाई पानी बाहर निकल रहा है और गोली की संख्या कितना है, एन है। तो हम एक गोली का आयतन निकाले हैं तो एक गोली का आयतन जितना रहेगा उसमें हम गोलियों का जो संख्या है उसका गुणा कर दें, यानी कि इसमें किसका गुणा करेंगे, स्मॉल एन से गुणा कर दें, यानी कि पूरे जो गोली उसमें डाला जाएगा उसका आयतन हो जाएगा और जितना पानी बाहर निकल रहा है, देखिए पानी जो आपका है पूरा भरा है दो सौ पाई बटा के तीन, तो यहाँ पर लिखेंगे दो सौ पाई बटा के तीन, लेकिन जितनी इसमें गोली डाला जा रहा है उसका एक चौथाई भाग पानी बाहर निकल जाता है, तो इसका एक चौथाई मतलब एक बटा चार से इसमें गुणा कर लेंगे। बस यही सवाल आपको समझना था। इसके बाद ये सवाल आपका हल हो जाएगा। यहाँ यन का मान ज्ञात करना तो यन बराबर कितना हो जाएगा, यहाँ पे दो सौ पाई अपान कितना है, तीन है, ठीक है, और गुणे एक बटा के चार है। देखिए जब इसमें संख्या संख्या को पक्षांतर करेंगे तो ये सभी भिन्न पलट जाते हैं, यानी तीन चार बटा के तीन है तो इधर आके गुणा में तीन बटा के चार हो जाएगा, गुणे पाई है तो कितना हो जाएगा, एक बटा के पाई हो जाएगा, और गुणे ये एक हज़ार एक सौ पच्चीस बटा के एक हज़ार है तो पलटेगा भिन्न तो एक हज़ार ऊपर चला जाएगा, एक सौ पच्चीस नीचे आ जाएगा। अब इसी को हल कर ले, देखिए पाई से पाई आपका कट जाएगा, इसीलिए बोल रहे थे कि स्टार्टिंग में पाई का मान मत रखिएगा, ठीक है। अब देखिए इसको कटाइए, तीन से तीन आपका कट जाएगा, ठीक है, और यहाँ चार से कटाइए, देखिए चार कम चार, चार पाँच बीस हो जाएगा, मतलब यहाँ पे आपका चार का भाग देंगे तो ये पचास बार में कटेगा, ठीक है। और देखिए यहाँ पे चार से इससे कटाए, देखिए चार के चार, ये कटेगा आपका कितने बार में, चार दुना के आठ, ठीक है, और चार पाँच बीस, और यहाँ पे हो जाएगा शून्य, ठीक है। आपका यहाँ पे कितना बचा, देखिए एक सौ पच्चीस से कितने बार में कटेगा, दो बार में, एक सौ पच्चीस से दो सौ पचास दो बार में कटेगा। तो यन बराबर कितना हुआ आपका, यहाँ से पचास बचेगा, यहाँ से दो बचेगा, यन बराबर कितना होगा, पाँच दुना के दस, यानी सौ गोलियाँ हो जाएगा। क्या हो जाएगा, गोलियों की संख्या सौ। आंसर आप लिख दीजिएगा लास्ट में, ठीक है, लाइन छोड़ के लिखिएगा, ठीक, आपको यहीं पे लिख के बता देते हैं। गोलियों की संख्या पूछा था तो गोलियों की संख्या यहाँ पे लिख लीजिए, यहाँ पे होगा गोलियों की संख्या, गोलियों की संख्या, यन बराबर कितना आया है सौ, तो सौ लिख दीजिए। गोलियों की संख्या आप एक लाइन छोड़ के लिखिएगा ना, अब जगह थोड़ा कम था यही इसीलिए यहाँ पे लिख दिए है ना। तो आप जब पेपर में लिखिएगा तो इसके नीचे लिखिएगा, ठीक है। तो ये पूरे सवाल को एक बार देख लीजिए और इसे उतार लीजिए कैसे ये सवाल लगा है, आपके पेपर में आ सकता है। तो इस प्रकार से इस सवाल को आप लगाइएगा। जब भी गोलियों की संख्या में पूछे तो इसी प्रकार जैसे समझाएं उसी तरह बोर्ड के एग्जाम में इस सवाल को लगा लीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है जो आपके यूपी बोर्ड के द्वारा जारी किया गया पेपर का लास्ट क्वेश्चन है, ये छः नंबर का है, ठीक है। यहाँ पे देखिए सवाल दिया है अथवा में आपको ऊपर वाला सवाल बताएं, ये भी सवाल भी जान जाइए कि दोनों में से कोई भी सवाल आपको मिल सकता है पेपर में। एक गोलाकार कांच के बर्तन की एक बेलन के, देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, बेलन, बेलन के आकार की गर्दन है जिसकी लंबाई आठ सेंटीमीटर और व्यास दो सेंटीमीटर है, जबकि गोलाकार भाग का व्यास आठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। इसमें भरे जा सकने वाले पानी की मात्रा मापकर एक बच्चे ने यह ज्ञात किया कि इस बर्तन का आयतन 345 वर्ग सेंटीमीटर है। जांच कीजिए कि उस बच्चे का उत्तर सही है या नहीं, यह मानते हुए कि उपयुक्त मापन आंतरिक मापन है और पाई का मान आपको रखना है तीन दशमलव एक चार, ठीक है। पहले चलिए इसका चित्र बनाते हैं। देखिए क्या चित्र बनेगा कि यहाँ पे ध्यान से जब पढ़ेंगे तो चित्र आप आसानी से बना लेंगे। एक गोलाकार कांच के बर्तन के एक बेलन के आकार की गर्दन है जिसका लंबाई आठ सेंटीमीटर और व्यास दो सेंटीमीटर है, जबकि गोलाकार भाग का व्यास, यानी इस प्रकार से चित्र बनेगा। आप चित्र यदि बना लेंगे तो सवाल आप सिंपल तरीका से हल कर लेंगे। देखिए पहले देखिए ऊपर क्या है आपका बेलन है, तो इस प्रकार से क्या करेंगे बेलन के आकार का बनाएंगे और नीचे का भाग क्या है आपका गोलाकार है, मतलब इस प्रकार से है, ठीक है। आप चित्र थोड़ा सही से बनाइएगा, गोलाकार है इस प्रकार से, ठीक है। तो ऊपर ये बेलन है तो ये इस प्रकार से आपका होगा। अब देखिए यहाँ पे जो चीज़ दिया है उसको बनाते हैं। एक गोलाकार कांच के बर्तन में एक बेलन के आकार की गर्दन है जिसका लंबाई आठ, यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक इसकी लंबाई दिया है कितना, मतलब लंबाई देने का मतलब ऊंचाई दिया है, एच का मान दिया है आठ सेंटीमीटर। देखिए मात्रक लिखते समय थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कि सेंटीमीटर दिया है कि मीटर दिया है। फिर इसका व्यास दिया है, व्यास का मतलब होता है कि पूरा ये सिरा दिया है, यहाँ पे कितना दिया है दो सेंटीमीटर दिया है। तो चलिए पहले इतने भाग को हल करते हैं, इतने भाग को यहाँ पे दिया है। देखिए यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा कि बेलन ना, बेलन का व्यास, बेलन का व्यास दिया है दो सेंटीमीटर। तो त्रिज्या ज्ञात करते हैं, तो त्रिज्या इसका क्या हो जाएगा, त्रिज्या हमें सब पता है कि व्यास का आधा, तो दो बटा के दो कर लीजिए, कितना हो जाएगा एक सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है। बेलन का व्यास, बेलन की ऊंचाई कितना दिया है, तो बेलन की ऊंचाई जो दिया है, बेलन का ऊंचाई ठीक है, कितना है आपका आठ सेंटीमीटर है, तो ये आठ सेंटीमीटर हो जाएगा। ठीक है, अब इसके बाद क्या करना है कि बेलन का पहले आयतन ज्ञात करते हैं, इसलिए कि देखिए इसमें आयतन पूछा है आपसे, देख लीजिए जहाँ भी देखिए आयतन के बारे में बात किया है तो आयतन निकालेंगे। तो बेलन का आयतन क्या हो जाएगा, तो बेलन का आयतन, आयतन जो होगा आपका, तो बेलन का आयतन का फार्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है। बस यहाँ पे मान रख लीजिए, और यहाँ पे पाई का मान दिया है तीन दशमलव एक चार, तो आपको रखना पड़ेगा। तो चलिए पहले इसको हल करते हैं, फिर इसके बाद देखते हैं कि कितना आता है। तो यहाँ पे पाई का मान तीन दशमलव एक चार रखना है, तो एक चार रख लीजिए, गुणे आर का मान कितना है एक, तो एक का स्क्वायर कर लीजिए, गुणे आठ है तो आठ कर लीजिए। अब इसको हल कीजिए, देखिए तीन दशमलव एक चार, एक का स्क्वायर करेंगे एक गुणे आठ, अब गुणा कर लीजिए। देखिए आठ का गुणा एक में करेंगे तो आठ ही होगा, ठीक है। और यहाँ पे देखिए आप मान रख लीजिए, ठीक है। तो देखिए आठ चौको कितना हो जाएगा बत्तीस, तीन आठ के आठ तीन ग्यारह, ठीक है, आठ त्रिके चौबीस से पच्चीस, पच्चीस, दो अंक पे दशमलव, दो अंक पे दशमलव हो जाएगा, ये सेंटीमीटर क्यूब में आ जाएगा। आयतन का मात्रक जो होता है सेंटीमीटर क्यूब होता है, ठीक है। देखिए अब यहाँ पे सवाल पे ध्यान दीजिएगा आप। अब देखिए ये तो ऊपर का बेलन के आकार का भाग का निकल गया है, अब नीचे वाला भाग का देखिए अब क्या कर रहा है, जबकि जो गोलाकार, यहाँ पे गोलाकार भाग का व्यास दिया है आठ दशमलव पाँच, व्यास देने का मतलब ये दोनों से यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा कितना दिया है आपका आठ दशमलव पाँच दिया, ये व्यास दिया आठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। देखिए यहाँ पे लिखिए पहले गोलाकार, गोलाकार भाग का व्यास, व्यास कितना दिया आठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। अब इतना हुआ तो पहले त्रिज्या ज्ञात कीजिए, त्रिज्या क्या हो जाएगा, व्यास का हमेशा आधा होगा, अभी समझाए आपको, तो आठ दशमलव पाँच का आधा कर लीजिए, कितना हो जाएगा दो चौको आठ दशमलव दो दूना का चार, दो पाँच दस, यानी इतना सेंटीमीटर इसका क्या हो जाएगा त्रिज्या हो जाएगा। अब देखिए गोलाकार भाग का आयतन निकालते हैं, गोलाकार भाग का आयतन, आयतन, ठीक है। चलिए बेलन के आयतन को हम we one दिखा देते हैं कि ये we one है, ठीक है, और गोलाकार भाग के आयतन को हम we to दिखा देते हैं। तो गोले का आयतन अभी आपको बताया था क्या होता है, चार बटा के तीन पाई आर क्यू होता है, ठीक है। अब यहाँ पर रखिए मान और इसको हल कीजिए, चलिए रख लेते हैं। देखिए चार बटा के तीन, ठीक है, आपका चार बटा तीन हुआ, पाई का मान कितना है तीन दशमलव एक चार रखना, तीन दशमलव एक चार रख लीजिए, और गुणे आर का, आर का, आर के जगह कितना चार दशमलव दो पाँच है, इसका क्यूब कर लीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे मान रख के हल करते थोड़ा सा इधर लिख लेते हैं, इसलिए कि इसका क्यूब करेंगे तो बहुत ज़्यादा बड़ी संख्या आएगा। यहाँ पे होगा चार बटा के तीन गुणे तीन दशमलव एक चार और गुणे चार दशमलव दो पाँच का क्यू आप लोग कीजिएगा तो आपका होगा क्यू करने के बाद छिहत्तर दशमलव सात छः पाँच छः दो पाँच। देखिए इसका क्यू करके हम पहले से यहाँ पे रखे हैं, इसलिए इसका क्यू आप लोग बैठ के तीन बार इसका गुणा कर लीजिएगा। अब देखिए आपको क्या करना है कि पहले ये अंश में जितनी भी संख्या है इसका गुणा कीजिए आप। देखिए अंश में गुणा करने के बाद टोटल कितना आ रहा है, देखिए यहाँ पे चार और तीन दशमलव एक चार और छिहत्तर दशमलव सात छः पाँच छः दो पाँच के यदि आप गुणा करते हैं ना, तो गुणा करने के बाद जो आपको मिलेगा वो मिलेगा नौ सौ चौंसठ दशमलव सत्रह सैंतीस अड़तीस, ठीक है, इतना मिलेगा। और यहाँ में तीन है तो तीन है, ठीक है। अब तीन का भाग दे दीजिए, दे दीजिए तो देखिए तितली के नौ हो जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे तीन दूना के छः होगा, तीन एक तीन दशमलव लग जाएगा, इसके आगे भाग दीजिएगा तो आएगा तीन नौ एक दो चार छः, ठीक है। देखिए दशमलव इतना अंक तक इसलिए लिया जा रहा है कि आपको लगभग में मान ज्ञात करके बताना है कि ये सही आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो ये आपका आया we to, ठीक है, ये किसका मान आया, गोले का आयतन we to आ गया। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि आपको सवाल में बताते हैं फिर से कि एक बच्चे ने यह ज्ञात किया कि बर्तन का आयतन कितना है, 345 है। तो आप पहले बर्तन का आयतन ज्ञात करेंगे, मतलब इस ऊपर वाले भाग का आयतन और नीचे गोले के भाग के आयतन को जोड़ेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे बर्तन का आयतन, क्या लिखेंगे, बर्तन का आयतन। बर्तन का आयतन जो होगा V one plus V two होगा, ठीक है। और यहाँ पे लिखिए we one का मान कितना दिया है, तो we one का मान आया पच्चीस दशमलव एक दो, तो यहाँ पे लिखिएगा पच्चीस दशमलव एक दो प्लस we to का मान कितना आया है, तीन सौ इक्कीस दशमलव उनतालीस बारह छियालीस। अब चलिए जोड़ लेते हैं, तो चलिए जोड़ लेते हैं। तो जब जोड़ेंगे तो देखिए आपके जोड़ने के बाद कितना आएगा, चलिए जोड़ लेते हैं। देखिए यहाँ पे छः हो जाएगा, चार होगा, दो होगा, एक होगा। देखिए नौ दो कितना हो जाएगा, ग्यारह, तीन एक चार एक पाँच हो जाएगा, दशमलव पाँच एक कितना हो जाएगा छः, और दो दो चार तीन, यानी तीन सौ छियालीस दशमलव पाँच एक एक दो चार छः इतना आएगा। और देखिए लड़के ने जो आयतन निकाला था, देखिए किसमें आएगा आपका, सेंटीमीटर क्यू आएगा। तो यहाँ पे मात्रक लिखना मत भूलिएगा आप लोग, सेंटीमीटर क्यू आएगा। यानी जो आपने आयतन निकाला तीन सौ छियालीस दशमलव पाँच एक एक दो चार छः आया है, जबकि जो लड़के ने यहाँ पे निकाला है कितना है तीन सौ पैंतालीस, तो ये गलत है कि नहीं। तो यहाँ पे लिखेंगे बच्चे द्वारा ज्ञात किया गया आयतन क्या है आपका, गलत है। तो यहाँ पे लिखिएगा आप लोग आंसर में कि बच्चे द्वारा, ठीक है, यहाँ पे लिखिए बच्चे द्वारा, बच्चे द्वारा ज्ञात किया गया, किया गया आयतन, आयतन कितना आयतन ज्ञात किया है? 345 है ना, तो यहाँ पे 345 लिखिएगा। बच्चे द्वारा ज्ञात किया गया आयतन 345 सेंटीमीटर क्यूब। गलत है, गलत है। सही उत्तर जो होगा आपका कितना होगा? सही उत्तर जो होगा तीन सौ छियालीस दशमलव पाँच एक एक दो चार छः सेंटीमीटर क्यूब होगा। तो इस तरह आपको क्या करना था कि इसका आंसर आपको ज्ञात करना था, ठीक है। तो देख लीजिए आप पूरे सवाल को एक बार देख लीजिए, इस सवाल को कैसे लगाया गया है, पूरे सवाल को आप ध्यान दीजिएगा। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे जो यूपी बोर्ड के द्वारा मॉडल पेपर जारी किया गया था, इसका ये लास्ट क्वेश्चन था। जितने भी प्रश्न यूपी बोर्ड के द्वारा जारी किया गया सभी प्रश्न आप सभी को करा चुके हैं। ये सभी प्रश्न आप एक दो बार जरूर रिवीजन कर लीजिएगा। आपको जिस सवाल पे बोले हैं कि ये सवाल इंपॉर्टेंट है, उस सवाल को तो आप एक दो बार जरूर देख लीजिएगा। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।